बार बार कहता हूं, जिससे समाज की छवि खराब होती हो, विद्वेष फैलता हो, जीवन कठिन हो जाता हो, हमारी तरफ से किसी को दर्द और तकलीफ होती हो, परिवारों के जीवन में आंच आती हो, कोई काम नहीं करेंगे, ये वादा कर लो मित्रों। हर कोई बंधु नुकसान देने वाली वॉइस रिकॉर्ड हो, क्यों वायरल करते हो? आप एक समाज बंधु हो, मैं आपको समाज बंधु नहीं मानता, मैं आपको केवल व्यक्ति नहीं मानता, आप समाज के हीरे मोती की तरह है, आप हाड़ मांस के पिंड नहीं, सविता की संतान है। आपको जीवन मिला है, आपको ईश्वर ने जीवन दिया है, एक वरदान दिया है, तो फिर हम अशोभनीय बातें कैसे करें? सोशल मीडिया पर इस तरह की पोस्टें क्यों दौड़ाएं? एक बात कहना चाहूंगा, ध्यान से सुनना। संसार बहुत बड़ा है, इस संसार में लाखों लाखों लोग ऐसे हैं जो गूंगे हैं, बोल नहीं सकते। लाखों लाखों लोग ऐसे हैं जो तुतलाते हैं, हकलाते हैं, वो स्पष्ट बोल नहीं सकते। लाखों लाखों लोग अंधे हैं, बहरे हैं, सुन नहीं सकते और वो लिख नहीं सकते। अरे भगवान ने तो आपको सुंदर उपहार दिया है, सुंदर कृति दी है, मनुष्य जीवन दिया है, आपको वरदान दिया है बोलने का, आपको वरदान दिया है सुनने का, आपको वरदान दिया है समझने का, आपको वरदान दिया है लिखने का। तो फिर आप कैसे गलत लिख सकते हैं, कैसे गलत पोस्ट को वायरल कर सकते हैं? ये आपका खुद का भी अपमान है और ईश्वरीय शक्ति का भी अपमान है मित्रों। कैसे हो सकता है ये? आप सोचिए ना जरा कि हां, मुझे ईश्वर ने जो कृति दी है, जो स-, जो जीवन दिया है, जो मनुष्य जीवन दिया है, जो जुबान बोलने के लिए वरदान दिया है, उसको कैसे दुरुपयोग करूं मैं मित्रों? उस आशीर्वाद का कैसे दुरुपयोग करूं? और सबसे बड़ी बात कहना चाहूंगा, मनुष्य जीवन मिला है, ईश्वर ने आपको दिया है, और उसके बाद आपको राजपुरोहित समाज में जन्म दिया है, और राजपुरोहित समाज में जन्म के बाद आपको दो दो गुरु मिले हैं, एक शिक्षा और एक दीक्षा, यानी आध्यात्म धर्म की ध्वजा फरुक रही है ब्रह्मधाम आसोतरा से, आस्था का केंद्र हमारा, और इतने बड़े संत दिए समाज को, उसके बावजूद भी हम क्या भटक जाएंगे?